आज हम एक ऐसे सर्कस में जाने वाले हैं जहां पर अजीब गजीब प्रकार के 15-20 प्राणी हर साल बंद कर दिए जाते हैं और इनके बीच एक कंपटीशन कराया जाता है कि सबसे बड़ा जंगली कौन है। जी हाँ, सही सुना आपने, सबसे बड़ा जंगली कौन है जो कुत्ते की तरह रोटी के लिए लड़ सकता है, बकरी की तरह मैं मैं कर सकता है, मगरमच्छ की तरह झूठे आंसू बहा सकता है, लकड़बग्घे की तरह ताड़ सकता है, शेर के जैसे दहाड़ सकता है, गधे के जैसे बेवकूफ़ हो सकता है, लोमड़ी की तरह चतुर चालाक हो सकता है और सबसे महत्वपूर्ण गिरगिट की तरह रंग बदल सकता है। तो बातों को जेठालाल की जेंटल मूछों की तरह ना घुमाते हुए इसे कालिया की अश्लील मूछों की तरह सीधा रखते हैं और सीधे मुद्दे पे आते हैं। तो इस सर्कस का नाम है और इस सर्कस का रिंग मास्टर कोई और नहीं बल्कि मशहूर शिकारी सलमान भॉई है, जिसने ना सिर्फ जंगल में बल्कि फुटपाथ पर भी कई शिकार किए हैं। ये शिकारी इतना बेरहम है कि इसने एक चूजे का मुर्गा बनने से पहले ही शिकार कर दिया था। वैसे इस मशहूर बेरहम शिकारी ने अपने तीर से कई खूबसूरत प्राणियों का शिकार किया है और अब इस बेरहम शिकारी की नज़र इस biggboss नामक सर्कस की एक खूबसूरत प्राणी पर भी है।
टेलीविजन की कटरीना कैफ जैस्मिन।
तो एक एक करके आइए, आपको मैं इस सर्कस के खतरनाक जानवरों से मिलाता हूं, लेकिन उससे पहले सर्कस में आने पर आपकी सुरक्षा की जिम्मेदारी आपकी स्वयं की होगी। जाली की दीवारों से दूर रहे, नहीं तो कोई भी जानवर आप पर पंजा मार सकता है। बिल्ली की प्यार भरी नजरों के बहकावे में ना आए, नहीं तो बिल्ली के दुपट्टे में छिपा बिल्ला आप पर झपट सकता है। बिल्ली की प्यारी आवाज़ सुनने के लिए आप कानों में ईयरफोन ठूस सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण सूचना, खाने पीने की चीज़ें लेकर सर्कस में नहीं आए और अगर सर्कस में आ चुके हैं तो उसे संभाल कर रखें, क्योंकि
रोटी पड़ी आप क्या करें? हमने नहीं नहीं देनी मैंने। नहीं बना दूंगी रोटी यार, दे देना रोटी। नहीं देनी मैंने, नहीं देनी। बना देंगे रोटी। रोटी है। ये।
बस यही बचा है।
ये लो, ये।
अबे दे ना।
तो आइए अब ज़्यादा देर ना करते हुए मैं आपको यहाँ के जानवरों से मिलवाता हूँ। यहाँ पर गरजने और बरसने वाले शेर शेरनियाँ हैं, तेज दिमाग वाली चालाक लोमड़ी है, सबको ताड़ने वाला लकड़बग्घा है, मैं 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 करने वाली बकरी है, ऊंचा सर करके घूमने वाला जिराफ है, बड़ी बड़ी आंखों से ताड़ने वाला शुतुरमुर्ग है और एक खूबसूरत प्यारी सी बिल्ली भी है जिसे देखकर आपको प्यार हो जाएगा। लेकिन आपका नंबर यहाँ पर नहीं लगने वाला है क्योंकि इस जंगल में उसका बिल्ला भी आ चुका है। इन सब के अलावा यहाँ पर दो गधे भी हैं जो यहाँ क्यों हैं पता नहीं। लेकिन ये सर्कस की फैमिली यहीं पर ख़त्म नहीं होती है। इस सर्कस में एंट्री हो चुकी है खतरनाक चतुर चालाक फुर्तीले चीते की, जो शेर शेरनियों से उनका ताज छीनना चाहती है।
तो इस घर में सबसे पहले मैं आपको मिलवाता हूँ यहाँ की शेर और शेरनियों से। ये शेर शेरनियाँ सर्कस में एक दूसरे पर ही दहाड़ते हैं, एक दूसरे का ही शिकार करने दौड़ते हैं। इन शेर शेरनियों की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इनमें गिरगिट का भी गुण पाया जाता है। ये इतनी जल्दी रंग बदलते हैं कि गिरगिट भी इन्हें देखकर शर्म के मारे खुद ही मर जाए। इस घर की सबसे चतुर प्राणी ये चालाक लोमड़ी है और इस चतुर चालाक लोमड़ी का काम,
दिल तोड़ना तो पसंद है मुझे मतलब सारे लड़कों के लिए यही मैसेज है कि मैं आ रही हूँ आपके दिलों के साथ खेलने के लिए।
और फिर उसके बाद उसके।
प्लीज आपके दिल संभाल के रख।
ये चतुर चालाक लोमड़ी इस सर्कस में भी अपना ये काम बहुत अच्छे तरीके से कर रही है और गधे को अपने पीछे पीछे घुमा रही है।
वो गाना सुना दो चलो फिर आप मेरे दोस्त हो। हँसते हँसते कट जाए रस्ते।
मैं अब भी सीख के आ रहा हूँ वो गाना।
ये चतुर चालाक लोमड़ी इतनी चतुर है कि सर्कस में शेर और शेरनियों के होने के बावजूद भी यही राज करती है। इस शो में एक रंगीन लकड़बग्घा भी है जो बड़ी बड़ी आंखों से ताड़ता रहता है। ये लकड़बग्घा अपनी रंग बिरंगी हरकतों से घर की मादाओं का टेम्पर हाई कर देता है।
सबसे बदतमीज सदस्य राहुल वैद्य जी को क्योंकि मैं बताती हूँ क्योंकि कल रात को आ, मैं बाहर निकल रही थी तो इन्होंने ऐसे बुलाया।
मैं वही नहीं नहीं।
बदतमीज है बहुत ज्यादा और काफी लड़कियों को भी मालूम है।
ये लकड़बग्घा कभी-कभी ऐसी हरकतें कर देता है जैसे अब ये गधा भी बनना चाहता है। ये प्राणी किसी और गोला का लगता है। इस घर में एक मैं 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 करने वाली बकरी भी रहती है जो मैं मैं करके आपके कान से खून, दिमाग से भूसा और दिल से गुर्दा निकाल सकती है। इसकी मैं मैं सुन के आप घर से बाहर चुल्लू भर पानी की तलाश में भी निकल सकते हैं। इस घर में यह बकरी अपना राज स्थापित करना चाहती है। ये बकरी बहुत ही चालाक है। ये बकरी तो शेर और शेरनियों का शिकार करने का इरादा रखती है। इस सर्कस में इस बकरी का एक जिराफ भी रहता है जो स्क्रू ड्राइवर की तलाश में ऊंची गर्दन मटकाकर इधर उधर भटकता रहता है। गायटोंडे के गुरुजी के पास भी इतना ज्ञान नहीं है जितना ज्ञान इस गर्दन मटकाकर घूमने वाले जिराफ के पास है। इस घर में एक शुतुरमुर्ग भी रहता है जो बड़ी बड़ी आंखों से उल्लू सी शक्ल बनाकर देखता रहता है। इसकी बकबक सुनकर सर्कस से उठकर चले जाने का मन करता है, लेकिन फिर खाने पीने के लिए लड़ने वाले इन मासूम प्राणियों का चेहरा सामने आने लगता है। ये अपनी हरकतों से इस टिकटॉकर प्याज अली का बॉयफ्रेंड लगता है।
ও মা গো টুরুলাও।
इस घर में एक गधा भी रहता है जो पता नहीं क्यों रहता है। ये मासूम सा दिखने वाला गधा चालाक लोमड़ी से प्यार की उम्मीद में उसके पीछे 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 घूमता रहता है। इस घर में इंटरटेनमेंट कोटे से एक चीते की री एंट्री हुई है। ये चीता बहुत तेज, खतरनाक और पावरफुल है। ये इस घर में शेर शेरनी से भी ऊंची आवाज में बात करना जानती है। शेर शेरनी को ये चीती भीगी बिल्ली बनाना चाहती है। इस चीते की री एंट्री से शेर शेरनी के होश उड़े हुए हैं। इस खतरनाक जानवरों से भरे सर्कस में एक खूबसूरत बिल्ली भी रहती है जिससे आपको प्यार हो जाएगा। ये मासूम खूबसूरत बिल्ली, उफ क्या बोलूं। वैसे तो मैं बहुत सख्त हूँ, लेकिन यहाँ पिघल।
वैसे इस बिल्ली का बिल्ला भी इस सर्कस में प्रवेश कर चुका है, पर अब हम कर क्या सकते हैं। इस बिल्ली के बारे में मैं क्या बोलूं, ये कपड़े नहीं धो पाती है तो रोती है, ये टास्क में हार जाती है तो रोती है, ये बैठे बैठे बातें करते करते भी रोने लगती है। काश मुझे मौका मिलता इसके आंसुओं को पोंछने का। अफसोस, दिल जुड़ने से पहले ही टूट गया।